Hello students, today we are going to learn NCRT solutions for class 6, ok? Science chapter 14 and chapter name is water, ok? हम इस chapter का questions and answers को solve करेंगे Question mark first दिया गया है, fill up the blanks in the following आपको खाली अस्थाम को भरने है, ok? A is given, the process of changing of water into its vapor is called evaporation, ok? Then first, आपको क्या भरने है, evaporation, ok? The process of changing water into vapor, जब पानी vapor में change होता है, वास्पीत होता है, तो इसको हम बोलते हैं, evaporation, ok? B, the process of changing water vapor into water is called condensation, ok? जब कोई भी वास्पीत पानी, ठीक है? वो एक पानी में change होने लगता है, तो इसको condensation होते हैं, ok? अगर एक या दो साल तक कहीं भी किसी भी एरिये में बरसात नहीं होती है, रैन फाल नहीं होती है, तो क्या हो जाता है? वहाँ पर ड्रॉट मिन्स सूखा पड़ जाता है, ok? इन थर्ड नमबर, वहाँ पर फिल ड्रॉट, डी, एक या सूरेंस में कास फ्लॉट्स, ok? मिन्स अगर ज्यादा बारिस कहीं एरिया में होने लगे, तो वह क्या होता है, वहाँ पर बाढ़ आ सकती है, फ्लॉट्स, ok? इन दी, आपर फिल फ्लॉट्स. Q2 एस में क्वेट लान आ सकती है, तो लान खिलुटह, वहाँ वहाँ, दो कि अवपराश वाँत्व झास, उन इन दुटॉटओ सरहिसר passport अपर बाञा नंचान को दैसक्षर लान सेहीं, दो पीममताञा पिल – बाट बाहिद एक रदाना, बाट रॉटॉटह, वहाँ बाहिस पहला है water drops appear on the outer surface of glass जब हम glass लेते हैं अगर उसमें पानी भरते हैं तो उसके outer पार्ट में जो पानी दिखती है या drop दिखती है क्या कलाता है cool water में condensation कलाता है अगर हम उसे iron करेंगे तो उसमें से इस्टी मतलब भाप निकलने लगाएंगे तो उसमें से करते हैं अउस प्रतिकिर्या को हम evaporation कहते हैं okay see fog appearing on a cold winter morning जो winter season में fog रहता है ओस रहती है ठीके उसको हम क्या प्रतिकिर्या बोलेंगे उसको हम बोलेंगे condensation क्योंकि जो वह fog रहता है वह एक तरह से जमा रहता है या एक तरह से थोड़ा बर्फिली जैसा रहता है जब हम blackboard को क्या करते हैं किसी भी चीज़ से पहुचते हैं उसके बाद जब ब्लाइक बड़ सुख जाता है तो उसको क्या बोलते हैं क्योंकि जब उसके पानी लगे थी जब हमने उसको वाइप किया था अब उसके बाद जब सुख जाता है तो वह वास्पित हो के वहाँ से पानी क्या होजता है अस्मान में चला जाता है तो उसको इस प्रतिकिर्यों को हम बोलेंगे इवापरेशन ओके इस टेम राइजिंग फ्रामें हॉट गर्डल विन वाटर इस प्रिंकल्ड ऑनीट जब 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 अगर हॉट पोई चीज है ठीक है ज्यादा गरम है कोई बरतर या कुछ भी ठीक है हम उसपर क्या करते हैं वाटर डालते हैं तो वाटर क्या होता है स्प ट्रतकिरजुकों खोलेंगे दिए quaj stick with on the call कुछ偉ब फॉल्लविंग इस्तेटमेंट एडू ऌř अंसर इसमें से कौन से स्टेटमेंест ड्रू है कौन से स्टेटमेंट फाल्स है इसमें आपको करने हैं ओक वाटर वाइपर शिर्फ क्या होता है तभी उसमें वाटर वाइपर परजेंट रहते हैं नहीं इस इस फाल्स ओके वाटर वापरेट इन्टु एर फ्राप ओसीन रिवर अनलेक्स बट नाट फ्रांट फ्रांग वाइप य लमाप वाटर होता है व महाट भडर उसमापन वारम संहब किma उसमें आब या तो आ या रोता है वाटर उसमाट फिक वाटे नहीं होता है उता है टर मपार्स बंट फी और process of water changing into its vapor is called evaporation yes this is true okay क्योंकि जो वाटर है वो एक वैपर में चेंज हो रहा है तो है तो इस इस काल ईवपरेशन okay D the evaporation of water takes place only in a sunlight false okay जो एवपरेशन होता है वो सिर्फ sunlight जब धूप रहने तभी होता है नहीं this is the false okay water vapor condenses from from the droplet of water in the upper layers of air where is it cooler true okay do water vapor condensations होते हैं वह छोटे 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 ड्रॉपलेट होते हैं पानी के उसके उपर के लेयर में उसके हवा में उसके उपर के लेयर में क्या होते हैं वह वाटर सोते हैं जहां पर ज्यादा कूल होता है वेलिजिटी कूलर जाप कूलर होता है इस ट्रू ओके कोच नबर फोर्ट सपोस्पोस्ट यूँ वांट टू ड्राइवर इस्कूल इंफार्म क्यूख लिए मिस अगर मान लेजे के आपका स्कूल ड्रेस से आप उसको अच्छी से तुरंत ही क्या करना चाहते हैं सुखाना चाहते हैं उट इस्प्रीडिंग इट नियर अन अन इन इटी और हीटर हेल्प इफ यस हाउ मिस अगर आपको जल्द ही कुछी टाइम में आपको अपनी स्कूल की इनफार्म को सुखाने त और हीटर विल हेल्प विकॉज इंक्रीज दे रेट ऑफ इव परेशन दूट ही अगर हम अंगेठी और हीटर के यूज करें किसी भी कपड़े को सुखाते हैं तो वह जल्दी से सुख जाएगा क्योंकि जूट देगा और जो उसमें से पानी रहेंगे कपड़े में से वह जल्दी ही वास्पित होकर उड़ जाएगा या जल्दी ही वास्पित हो जाएगा यह ओपरेशन हो जाएगा ओके व्यूज नमर फाइब टेक आउट एक पूलेट बॉटल आफे वाटर फ्रॉम रेफ्रिजरेटर और कीप इट ओन एक टेबल मिस बोल ला है कि एक बॉटल ह जो आपको अपने फ्रीज में से बाहर निकालना है जिसमें पानी बरहा हो ओके आप्टर सम टाइम और उस बॉटल को क्या करना है एक टेबल पर रख देना है और आप्टर सम टाइम यू नोटिस एड्रॉपलेट आफ वाटर अर इसके उची टाइम बात आप देखेंगे जो बॉटल रखे रहेंगे उसके चारो बगल जो बॉटल में छोटे चोटे पानी के ड्रॉपलेट रहते हैं ठीक है ड्रॉपलेट आ जाएंगे ऐसा क्यों होता है अंसर विकॉल व्कॉल तरफेस आफ एर अराउं देखेंगे क्यों हो जाएंगे और उसके वजे से जो छोटे चोटे पानी के ड्रॉपलेट उस बॉटल पर दिखना शुरू हो जाएंगे प्रेट करते हैं तो क्या करते हैं अपने ब्रेथ अपने सांसों को उसको गीला करने के लिए क्या करते हैं उस ग्लास पर भाफ मारते हैं यानि आपको एक्स्प्रेंट करना है कि वह ग्लास क्यों गीला हो जाता है और वह किसी भी चीज पर चस्में पर पढ़ता है तो क्या होता है वह ग्लास का सर्फेस क्या होता है इसलिए कुल्डाओं हो जाता है और वह गीला हो जाता है और वह उसे आसानी से वाइप करते हैं पोच्छते हैं कोशन नमर्स सेवन हाव आर क्लाउट्स फॉर्म मिस बादल किस तरह बनते हैं आंसर्ड दे प्रोसेस आप कोंडेसेशन प्ले अन्हिम्पोर्टेंट रोल इन ब्रिंगिंग वाटर बैक तु दे सर्फेस आफ दा आर्थ एज हीए जोकी जमीन पर पानी लाने के रिए ओके as we go higher from the surface of earth अगर हम जमीन से थोड़ा और उपर जाएंगे it gets cooler आपको थोड़ा ठंड मासूस होगी ठेके, त्यूंकि उपर जब भी हम जमीन से उठका थोड़ा उपर जाते हैं तो वहाँ पर मौसम के रहाता है काफी ठंडी ठंडी हवा चलती है when the air moves up जब हवा चलती है it gets cooler and cooler वो क्या होता है आप वो ठंडा होते जाता है at sufficient height the air becomes so cool that water vapor present in that condensuses to form tiny drop of water called droplets इसके बाद क्या होता है अब हम sufficient height मतलब एक sufficient height पर चले जाते है the air becomes so cool जो हवा होती है काफी cool हो जाती है ठंडी हो जाती है that the water vapor present in the condensuses condensuses since to form tiny drops और जितनी जो हवा होती है उतनी ठंडा हो जाती है वो क्या create करना सुरू हो जाता है water vapor जो होता हो present होता है हवा में ठीक है तो condensuses to form tiny drops condensuses होते हैं तो वो क्या करता है एक में drop को छोटे-छोटे drop पाने के drop को create करना सुरू कर देता है ठीक है अब water called droplet इसको हम droplet करते हैं कोशन नमर एट वेट डाज एट ड्रॉट अकर मिस सुखा कब पड़ता है अंसर if it does not run for two or more years water is lost from the soil due to the evaporation and the transpirations मिस जब कभी continuously वो एक से दो साल तक बारिस नहीं होते हैं किसी वे अस्थान पर तो उसके वज़े से जितने भी पानी रहते हैं उस जमीन में या उस जगा पर वो वास्पित होकर असमान में चले जाते हैं और transpirations के वज़े सा असमान में चले जाते हैं इस ड्राइज स्वाइल and water in the ponds and the lakes are dried up और वहां के जितने भी ponds होते हैं पोकरे होते हैं नदी होती है कोई भी जगा होती है सीधी तरह से सुख जाती है and this leading to the blood conditions और वहां पर क्या होता है सुखा आ जाता है अगर आपको वीडियो अच्छी लोगे है प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थैंकिस सो मच